यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। मुंबई में जिस प्रकार से ये प्रकरण चल रहा है और मुंबई की हालत हमने सबने देखी है कि नेपोटिज्म की बात बहुत ज़्यादा वहाँ पर आती है या फेवरिज्म की बात आती है, रीजनलिज्म की बात आती है। और पीछे तो अभी कुछ हद ही हो गई जब लोगों ने ये कहना शुरू किया मुंबई में कि जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो। और आउटसाइड ऑफ मुंबई पर्सन, मराठियों के अलावा हमने सबने देखा होगा कि मराठी आंदोलन कभी साउथ इंडियंस के ख़िलाफ़ शुरू हुआ और बाला साहब ने शुरू किया था, उसके बाद उनके भतीजे ने शुरू किया बिहार और UTTER PRADEsh के लोगों के ख़िलाफ़। और मराठा मतलब मुंबई मराठियों के लिए ऐसा कुछ आमची मुंबई और पता नहीं क्या क्या। हालांकि रीजनलिज्म हमारे देश के लिए किसी जहर से कम नहीं है। पूरे देश में जब हम one nation one identity one person की बात करते हैं, एक राशन कार्ड की बात करते हैं, एनआरसी की बात करते हैं, हम जब इस तरह की सोसाइटी में जी रहे हों उस समय ये कहना, इस प्रकार का स्टेटमेंट आना अपने आप में बड़ा दुखद है। लेकिन हुआ तो है। कंगना रनावत के मामले में हमने साफ देखा, क्या वो मराठी होती या वो मुंबई की ओरिजिनल होती तो उनके फ्लैट को गिराने की हिम्मत करती शिवसेना, ये सोचने की विषय है। सुशांत सिंह राजपूत केस में जिस प्रकार से आ, सरकार ने, वहाँ की पुलिस ने उसको लीपा पोती करने की कोशिश की और ओरिजिनल मर्डर को जो दिख रहा है कि मर्डर है, जो बहुत सारे एविडेंसेस आए जिनसे प्रेमा फसाई ये लग रहा है कि मर्डर है, उस केस को प्योर सुसाइड केस में कन्वर्ट करने के प्रयास किया। और ऐसे बहुत सारे अनगिनत मामले, हमने दिशा सान्याल का मामला देखा कि पूरा ही दब गया। और हम अक्सर ये न्यूज़ आती है, हर दो तीन चार महीने में ये न्यूज़ आती ही आती है कि फला एक्ट्रेस ने आत्महत्या कर ली, या वो बालिका वधू की एक्ट्रेस ने आत्महत्या कर ली, वो पीछे हमने दिव्या भारती के मामले में देखा कि उसने आत्महत्या कर ली। ये बहुत सारे विषय आते रहते हैं और इनकी किसी भी, किसी भी केस में अभी तक क्रिमिनल चार्जशीट फाइल नहीं हुई, ऐसा एक परसेप्शन बना हुआ है। बिहार पुलिस ने जब मुकदमा लिख लिया तो बिहार पुलिस वहाँ पर गई तो हमने सबने देखा कि वहाँ की जो मेडिकल टीमें हैं या जो वहाँ की पुलिस है उन्होंने उसको, एक डिप्टी एसपी गए थे उनको ही अरेस्ट कर लिया और अरेस्ट करने के बाद उनको कहा कि आप बाहर से आए हैं, क्वारंटाइन रहना पड़ेगा और पता नहीं क्या क्या। ऐसी परिस्थिति में ये जब लग रहा हो कि क्या मुंबई के अलावा कोई ऑप्शन है या था, मैं आपको इतिहास बता दूं कि कोलकाता कभी बहुत बड़ी इंडस्ट्री हुआ करती थी।
और हमारी इंडस्ट्री में कोलकाता, अगर शुरुआत की बात हम देखें इस in the starting of Hindi cinema या सिनेमा ऑफ इन इंडिया, बोलने वाली फिल्में शुरू हुई, तो वो कहीं ना कहीं कोलकाता उसका स्थान हुआ करता था। फिर वो बड़ी मंडी लाहौर बनी, संयुक्त भारत में लाहौर बड़ा स्थान हुआ करता था, क्योंकि पंजाबी बड़ी प्रमुखता से वहाँ पर हावी हो रहा हो गया था और इंडस्ट्री में आज भी पंजाबी और मुसलमान हावी है, तो पंजाबी मुसलमान वो लाहौर का ही प्रोडक्ट था। जब पार्टीशन हुआ तो पार्टीशन के बाद जो तीसरा सेंटर बना हुआ था वो मुंबई बना हुआ था। और चूंकि सबसे बड़ी मार्केट जो फिल्म इंडस्ट्री की है वो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की उत्तर भारत है, और अगर हम फिल्में कहीं कोलकाता में बनाते हैं तो वो उत्तर भारत का फ्लेवर नहीं आ पाता। मुंबई में चूंकि हिंदी बोली जाती है, साम आम, साम, आमतौर से हिंदी बोली जाती है, वो बिगड़ी हुई बोली जाए, वो मिक्स बोली जाए, वो अलग बात है। लेकिन हकीकत ये है कि मुंबई की पूरी की पूरी इंडस्ट्री UTTER PRADESH, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और Delhi, उत्तराखंड इन और हिमाचल प्रदेश, इनके ऋणी हैं वो। जो आप देखेंगे इंडस्ट्री में 98%, मैं फिर से कहता हूं 98% लोग हिंदी भाषी प्रदेशों से हैं, चाहे वो फिल्म इंडस्ट्री के महानतम कलाकार UTTER PRADESH से गए अमिताभ बच्चन हों, चाहे वो बिहार से गए शत्रुघ्न सिन्हा हों, चाहे वो आप मनोज वाजपेयी को ले लीजिए, माधुरी दीक्षित को ले लीजिए। माधुरी दीक्षित एक पीढ़ी पहले गई, उनके पिताजी गए होंगे। मैं कहना चाह रहा हूं कि ये नॉर्थ ओरिजिन के लोगों से इंडस्ट्री चलती है। इवन जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स हैं वो प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी पंजाब से ही बहुत बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। आप देखेंगे कि कपूर खानदान कितना वहाँ पर भारी है, और कपूर तो पंजाबी हैं, ये बेसिकली लाहौर से थे, बाद में जाकर मुंबई में शिफ्ट हो गए। मैं कहना ये चाहता हूं कि मुंबई का अपना क्या है लैंड छोड़कर, अगर उनकी कोई इंडस्ट्री है तो वो मराठा इंडस्ट्री है, मराठी है, तो मराठी फिल्में वहां बनती हैं, कोई समस्या नहीं। अब सवाल ये आता है कि जब मुंबई, UTTER PRADESH, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और ये जो सात आठ प्रदेश, दस प्रदेशों के नाम मैंने गिनाए, इन दस प्रदेशों के ही लोग वहां पर काम करते हैं, तो फिर इंडस्ट्री इनमें से किसी प्रदेश में क्यों नहीं? ये वही सवाल है जो मोदी जी ने जब वो अमेरिका के दौरे पर थे तो उन्होंने कहा कि गूगल और माइक्रोसॉफ्ट चलाने वाले भारतीय हैं, तो फिर गूगल भारत में क्यों नहीं? जब आईटी इंडस्ट्री चलाने वाले भारतीय हैं जो अमेरिका में काम करते हैं, तो फिर भारत में क्यों नहीं? ये वही बात मैं दोहरा रहा हूं कि अगर उस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग UTTER PRADESH बिहार से हैं तो ये इंडस्ट्री बिहार में क्यों नहीं, ये इंडस्ट्री UTTER PRADESH में क्यों नहीं?
इस पर जो योगी आदित्यनाथ जी ने स्टेटमेंट दिया वो काबिल तारीफ है। उन्होंने कहा कि मैं एक ऑप्शन दूंगा और ऑप्शन देने की जो जगह उन्होंने निर्धारित की वो जगह मुझे लगता है कि देश में किसी को भी अस्वीकार्य नहीं होगी। उन्होंने कहा नोएडा या ग्रेटर नोएडा के साइड में। अब नोएडा या ग्रेटर नोएडा की अगर बात आती है तो आप ये समझ लीजिए कि हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, Delhi, हरियाणा, मध्य प्रदेश, UTTER PRADEsh, ये तो उसके बॉर्डर्स हैं जो चारों ओर से कहीं ना कहीं लगते हैं किसी न किसी, किसी प्रकार से, और उत्तराखंड जो लगते हैं। अब बचे दो तीन प्रदेश और जो थोड़े दूर हैं, उनमें बिहार और छत्तीसगढ़ ले लीजिए, झारखंड ले लीजिए, ये थोड़े दूर हैं। ये तीन स्टेट और अगर इधर की तरफ मिला दिए जाएं या हम ये कहें कि इनकी मनोदशा हो जाए, तो ये अपने आप को सबसे ज़्यादा फैमिलियर Delhi के आसपास या UTTER PRADEsh में समझते हैं, क्योंकि UTTER PRADEsh, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, इनकी भाषा में कोई फ़र्क नहीं है, रहन सहन में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, इनके स्टाइल में कोई फ़र्क नहीं है। और भाषा तो हम सब जानते हैं, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का मतलब यूपी की भाषा अडॉप्ट की जाती है, इसलिए ज़्यादातर फिल्म राइटर्स ही UTTER PRADEsh के हैं, ज़्यादातर गीतकार UTTER PRADEsh के हैं, ज़्यादातर संगीतकार भी UTTER PRADEsh से आते हैं या पंजाब से आते हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि योगी आदित्यनाथ जी ने जब ये घोषणा करी कि हिंदी को अपना सिनेमा हॉल मिलेगा, हिंदी को अपना सिनेमा मिलेगा, हिंदी सिनेमा को अपनी जगह मिलेगी, अपना कार्यालय मिलेगा, ये काबिल तारीफ है। केवल केवल हिंदी नहीं, क्यों नहीं जब केंद्र सरकार डिसेंट्रलाइजेशन का काम कर रही है तो डिसेंट्रलाइजेशन इंडस्ट्री में क्यों नहीं? जब लोकल प्रोडक्ट को जीएसटी लागू करने के बाद और ये जीएसटी के बाद जब ये कहा गया, सरकार ने कहा कि लोकल प्रोडक्ट जहां का है वहीं पर बने, वहीं पर बिके। हाँ, कलाकार UTTER PRADEsh से जाते हैं, बिहार से जाते हैं, फिल्म चलती इन्हीं राज्यों में है, लेकिन साहब इंडस्ट्री महाराष्ट्र में है। तो महाराष्ट्र की मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मुंबई पर इतना ओवरलोड क्यों? मुंबई वैसे ही हमारी इकोनॉमिक राजधानी है और इकोनॉमिक राजधानी होने के नाते मुंबई पर बहुत प्रेशर है, इसलिए मुंबई के धारावी जैसे स्थानों पर इस प्रकार की घटनाएं घटती हैं कि हम कोरोना रोक नहीं पाते। इतनी ज़्यादा झुग्गी झोपड़ियां मुंबई में बस चुकी हैं कि उनको तोड़ना असंभव टाइप का लगता है। मुंबई बिल्कुल कबड़खाना हो गई है। इतना प्रेशर मुंबई पे डालने की बजाय क्या डिसेंट्रलाइजेशन नहीं हो सकता? अगर तमिलनाडु की इंडस्ट्री तमिल में हो सकती है चेन्नई में, और साउथ की तेलुगु इंडस्ट्री हो सकती है, तो भोजपुरी इंडस्ट्री क्यों नहीं बढ़ सकती? और हिंदी मैं भोजपुरी तो एक उसकी उपभाषा की बात करता हूँ, भोजपुरी की मोस्टली शूटिंग अब होने लगी है लखनऊ वगैरह में, आ, नोएडा में, लखनऊ में या उधर गोरखपुर में। लेकिन मैं जानना ये चाहता हूँ क्यों नहीं हिंदी इंडस्ट्री यहाँ पर डेवलप होती। योगी आदित्यनाथ जी ने बिल्कुल दिल खुश कर दिया है पूरे देश का। वहाँ जहाँ पर जकड़न आ चुकी है, जहाँ ड्रग्स ने चारों ओर से कैप्चर कर के रखा है, जहाँ अय्याशियों ने अपना स्थान बना लिया है, जहाँ देश विरोधी शक्तियों ने अपना स्थान बना लिया हो, जहाँ करप्शन चरम पर पहुंच चुका हो और मराठी अत्याचार लगातार हो रहा हो। मैं सार्वजनिक रूप से मराठी अत्याचार नहीं कहता, मैं सरकार की बात करता हूँ। जैसे इस समय की सरकार है जो जो उसने दुभाता रूप हमने देखा कि सुशांत सिंह राजपूत केस में जिस तरह से उसने डबल गेम खेला, या कंगना रनावत के मामले में उसने डबल गेम खेला, ऐसी सिचुएशन में इंडस्ट्री अगर यहाँ पर आती है तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इंडस्ट्री की यहाँ पर आने पर लोगों को जो आशंकाएं हैं वो ये हैं कि आप शूटिंग तो कहीं भी कर सकते हैं, देश के आउटडोर भी करते ही हैं और हाँ, मुंबई छोड़कर भी हम शूटिंग करते हैं। एडिटिंग जो मेन इंडस्ट्री का हब है, जो मेन इंडस्ट्री बनाती है, वो है एडिटिंग ऑफ द फिल्म्स। हमने देखा बाहुबली एडिटिंग के बल पर ही चली। और जो हॉलीवुड है, हॉलीवुड लॉस एंजलिस में इसलिए है कैलिफोर्निया में, क्योंकि वहां पर आईटी हब है, यानी कि वहां एडिटिंग बेस्ट होती है। UTTER PRADESH में नोएडा, मैं बता दूं आपको कि पहले से एक Film City बनी हुई है। 90% हिंदुस्तान के जो स्टूडियोज़ हैं, जो न्यूज़ स्टूडियोज़ हैं, वो नोएडा में हैं। Film City बनी हुई है। और अब Film City बड़ा रूप यहाँ पर बनाया जाए तो आप समझ लीजिए कि नोएडा नॉलेज पार्क वगैरह जो बने हुए हैं, आईटी क्षेत्र बने हुए हैं, आईटी लैंड से अलॉट करी गई हैं, आईटी का हब बनता जा रहा है नोएडा धीरे धीरे करके। हैदराबाद में इसलिए हैदराबाद की इंडस्ट्री है क्योंकि वो आईटी हब बन गया है हैदराबाद। चेन्नई में इसलिए है क्योंकि चेन्नई भी आईटी हब बन चुका है। यहां पर आईटी हब बन चुका है UTTER PRADESH के नोएडा और गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा के क्षेत्र में। तो अब अगर यहां पर लैंड अलॉट कर दी जाए तो मुझे नहीं लगता कि एडिटिंग में कोई समस्या आने वाली है। एडिटिंग यहां पर होगी। कुछ समय तो ट्रांसफॉर्मेशन में लगता है क्योंकि जो यूज थ्रू हैं लोग वो मुंबई में ही पाए जाएंगे, फिर धीरे से यहाँ शिफ्ट होंगे, यहाँ के लोग सीखेंगे। यहाँ जो आईटी इंडस्ट्रीज हैं वो सॉल्यूशंस, बेस्ट सॉल्यूशंस देंगे। वीडियो एडिटिंग के लिए यहाँ एडिटर्स चाहिए। जैसे मैं ही ये जो लेक्चर देता हूँ इसकी एडिटिंग के लिए अपने को बंदे नहीं मिलते। मैं Delhi में रहता हूं लेकिन Delhi में भी अपने को बेस्ट एडिटर नहीं मिलता है। मुझे लगता है कि अगर ये इंडस्ट्री यहाँ पर आ जाएगी, आईटी इंडस्ट्री को काम मिलेगा, फिल्म में काम मिलेगा, फिल्मी स्टूडियो का काम हमारे पास हमारी इंडस्ट्रीज़ में आएगा, तो फिर ये बेस्ट होगा। इसलिए हमने एक आईटी इंडस्ट्री के लिए एक कंपनी रजिस्टर की थी और मतलब अभी की है लॉकडाउन से पहले, वो था Edu Bharat Infotech private limited, Edu Bharat Infotech private limited, Edu Bharat Infotech private limited का काम ये होगा, जो मैंने प्रयास शुरू किए कि भारत में आईटी इंडस्ट्री कैसे स्टैब्लिश की जाए। इस पर हमने बैठकें शुरू कर दी हैं, लोगों को इनवाइट करना शुरू कर दिया, लोगों से मिलना शुरू कर दिया था। बदकिस्मती से कि वो आ, कोरोना का ये संकट आ गया इसलिए हम नहीं शुरू कर पाए। तो कैसे हम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर सकें, कैसे हम अपने सर्वर्स लगा सकें, कैसे भारत में एडिटिंग हो सके, ये जो लॉस एंजलिस का काम है सारा, ये जो कैलिफोर्निया का काम है या न्यूयॉर्क में बहुत सारा चल रहा है, ये भारत में सब कुछ इस्टेब्लिश हो, इसलिए इसका डिस्पर्सन होना ज़रूरी है। अब आईटी फील्ड के लोग यहाँ से काम करते हुए मुंबई जाते हैं और मुंबई में जाकर अपने आप को सेटल करते हैं। अगर नोएडा में ही उनको काम मिलने लगेगा आईटी फील्ड को, तो मुझे नहीं लगता कि आ, फिल्म एडिटिंग में कोई समस्या बहुत बड़ी आने वाली। थोड़े दिन तो समस्या सभी जगह रहती है क्योंकि बिल्कुल नया टाइप का काम होगा, साल दो साल तीन साल लगेगा। लेकिन योगी आदित्यनाथ जी ने जिस प्रकार से डिसेंट्रलाइजेशन या जो मुंबई की समस्याएं हैं उन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए UTTER PRADEsh या नॉर्थ इंडिया के लोगों के लिए सोल्यूशन निकालने की बात कही है और कहा है कि हम यहाँ पर स्टूडियोज बनाएंगे, मुझे लगता है कि इससे उत्तम कोई कार्य दूसरा नहीं हो सकता। आज की तारीख में जितने प्रकार के प्रश्न चल रहे हैं उन सभी प्रश्नों का जवाब योगी आदित्यनाथ जी की इस घोषणा में है, इसलिए उनको साधुवाद कहना तो बनता है, सभी का बनता है। और इससे UTTER PRADEsh, बिहार और इस क्षेत्र का जो टैलेंट है उसको नेपोटिज्म का सामना नहीं करना पड़ेगा। हालांकि कुछ समय बाद नेपोटिज्म सब जगह आ जाता है, क्योंकि अगली पीढ़ी जैसे ही आएगी तो नेपोटिज्म आ ही जाता है। लेकिन फिल्मों की खास बात या किसी की भी खास बात यह है कि ब्रेक तो मिल सकता है नेपोटिज्म की वजह से, लेकिन लॉन्ग लाइफ नहीं हो सकती। लॉन्ग लाइफ अगर होती तो अभिषेक बच्चन बहुत बड़े हीरो होते हैं और वो अमिताभ बच्चन से भी ज़्यादा आगे निकलते, क्योंकि प्लेटफॉर्म बना हुआ मिल, मिला था। ये सब कुछ हमको ध्यान में रखना चाहिए, इसलिए इंडस्ट्री का यहाँ स्वागत होना चाहिए और उम्मीद ये की जानी चाहिए कि योगी आदित्यनाथ जी इस पर रियलिटी में ज़मीन पर काम करेंगे, वैसा नहीं करेंगे जैसा कि अखिलेश यादव ने 2015 में UTTER PRADEsh में घोषणा की थी हम Film City लेकर आएंगे, लेकिन वो Film City कभी ज़मीन पर नहीं आ पाई। उम्मीद की जाती है कि योगी आदित्यनाथ जी की सरकार पुनः बनेगी, क्योंकि इस इंडस्ट्री को यहाँ शिफ्ट करने में भी चार पाँच साल लगेंगे और अभी एक साल बाद चुनाव हम सबको दिखाई दे रहा है कि अभी चुनाव सामने खड़ा हुआ है, तो योगी आदित्यनाथ जी की फिर से सरकार बनेगी और ये जो मुंबई का नेपोटिज्म है ये ख़त्म होगा, मुंबई की जो धांधली है वो ख़त्म होगी। हिंदी भाषियों के साथ जिस प्रकार का दुर्व्यवहार मुंबई में कुछ लोग करते हैं वो सब समाप्त होगा और उनको एक मैसेज जाएगा कि मुंबई UTTER PRADEsh बिहार वालों की वजह से है, बिहार और UTTER PRADEsh मुंबई से नहीं है। टैलेंट वहां गया और उस जमीन को उसने फलीभूत किया है। जैसे टैलेंट यहां से गया और अमेरिका को उसने आईटी इंडस्ट्री को बढ़ाया है। अमेरिका की आईटी इंडस्ट्री ने हमारे टैलेंट को नहीं बढ़ाया, हमारे टैलेंट ने जाकर वहां पर बढ़ाया। उसी तरह से जो फिल्म इंडस्ट्री उसके टैलेंट ने जाकर मुंबई को फरवेहाल किया है। वो चाहता तो रुख कर सकता था बंगाल की तरफ भी, वो चाहता तो उस समय रुख कर सकता था UTTER PRADEsh की तरफ भी, लेकिन मुंबई की तरफ रुख किया लाहौर से। ये मुंबई का उस समय का सौभाग्य ही है कहा जाएगा और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। इसलिए योगी आदित्यनाथ जी को सत सत नमन। Thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।